सूजी याटा मैदा बेशन सब छोड़िए दोस्तो इस नास्ते को ट्राइ कीजिए ये नास्ता बहुत ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरा मज़ेदार चत्पटा सा बन करके तयार होता है एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे आज मैं आपके लिए चने से बनने वाला बहुत टेस्टी मज़ेदार सी नास्ते की रेस्पी लेकर आई हूँ बहुत आसान तरिके से इसको आप बना करके आसानी से तयार कर लेंगे दो तरह की मूंग डाल है यह खड़ी मूंग की डाल है और थोड़ी से धुली बारी मूंग की डाल है तो दोनों तरह की मूंग की डाल को हमने अच्छे तरह के साप करके रात में ही इसे भिंगो करकर रख दिया था नाक्ता बनाने के लिए तो अगर आप morning बना रहे हो तो रात में ही सारी तयारी आप करकर रख सकते हो यहां पर फेड यह देखे हम जो है चन्ने की डाल लिया है यहां पर एक कब चन्ने की डाल है जिसे मैंने जो है अच्छे से बास करके दो गंटा के लिए मैंने इसे भिंगो कर रख दिया था दाल बहुत अची तरीके से फूल गई है क्योंकि इस टाइम गर्मिया भी है तो इसके बज़े से ये दाल जल्दी से फूल जाती है तो यहाँ पर हमारा जो है चना मूंकी दाल और चने की दाल जो है तीनों ही फूल करके तयार हो गई है नास्ता बनाने के लिए तो चलिए शुरू करते है नास्ता बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर एक चोटा वाला बिक्सी का जाल ले लिए है और यहाँ पर मूंक से दो चम्मच पानी का इस्तमालाब कर सकते हैं यहां पर यह देखें इसमें हम डाल देंगे दस से बारा जवार लैसुन की कलिया जिससे हमारा नास्ता बहुत ही चटपटा फ्लेवर फूल बनेगा इसके बाद इसके अंदर जाएगा एक चम्मच जो है जीरा और इसमें साबूर डाल देते हैं तो जल्दी से पिस्ती नहीं है थोड़े बहुत यह कहीं न कहीं से रह जाते हैं पिसने में तो इसलिए छोटा-छोटा करके डालेंगे न तो यह आसानी से पिस जाएगा तो चलिए यहां पर मिर्ची को तोड़कर फिर हम डाल देते हैं आप अपने यह देखिए बहुत ज़्यादा इसे जो है हमें पेश्ट को ना इकदम दरदरा से रखना है बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है बस इसी तरह के से थोड़ा से ड्राइब रहना चाहिए पीश्टे टाम थोड़ से अगर साबुत डाल रह जाते हैं तो दोस्तों ज़रूर ट्राइब कीजिएगा बहुत ज्यादा ट्रेस्टी बन करके तयार होता है आप इसे चाय के साथ इंजॉज कर सकते हैं महमान आयत उनके लिए भी आप बना करके से तयार कर सकते हैं आप यहाँ पर सेम जार कर इस्तमाल किया है और इसमें हमने जो है चना डाल दिय है आप साबू चोचने हैं इसको भी हम दो से तीन चमच पानी डाल करके पीस लेंगे एकदम दरदरा सा बिल्कूल भी आपको न इसका नहीं बनाना है एक्स्टा जो चने गिर गए हैं इसको उठा लेते हैं और यहाँ पर यह देखे दाल सौरी हमने चना को पीस करके यह द लिसी बरतन में निकाल लेते हैं हमारी नास्ता बहुत ज़्यदा पसंद करते हैं और बारिशों में अकसर यह बंता है घर में और ठंडियों में बहुत जयदा बनता है दोस्तों तो चलिए अभी तो हमारा खाने कामन था तो हमने बनाया और आप लोगों के साथ में इस रै पर ये देखिए हम दाल को पीस लिए हैं तो हमारा 조हतीन तरिकी का जो दाल है मुं की डाल चनल चनल डाला तो अधर च किसरी प Hoffner लिए हैं और जो मिकसी जार में थोड़ा बहुत रह गया थह दाल उसमें थोड़ा पानी डाल करके 1 वी थोड़ा ढख करके साइड में रख देते हैं बस जब तक कि हम इसके लिए टेस्टी से चटनी बना कर तयार करेंगे तो इतना ही देर आपको रखना है तो फ्रेंट्स यहां पर देखिए आपको दे रहे हैं इस तरह किसे चटनी आपने कभी नहीं बनाया होगा तो इस चटनी और इसके साथ दो ही कलिया इसमें लैसुन की डाल देंगे आप चाहे तो अध्रक डाल सकते हैं यहां पर यह देखिए हमने थोड़ा सा डाल दिया है एक चमच सरसो का तेल इसके बाद इसके अंदर जाएगा जो है स्वातकर नमक और नमक डालने बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा कूटी हुई लाल मिर्ची तो चट्पटी से तीखी से चट्नी बनकर कर के तयार होता है और बिना मेहनत का आप इसको बना करकर तयार कर सकते हैं थोड़ा सा पानी डाल देंगे इसके बाद एक चमच इसमें सककर डाल देंगे एक मत करिएग जरूर से तो देखिए यहां पर हमारा जो है खट्टी मीठी तीकी चत्पटी से चत्मी बन करके तयार हो गया है दोस्तों बिल्कूल भी इसको आपको तड़कल का लगाने के जववत नहीं है यह अपने आप में ही एतना ज्यादा स्वाद देता है कि हम आपको क्या बताएं तो एक बर दीजिएगा देखिए यहां पर हमारा जो दाल था ना वह हमने ले लिया है अब इसके अंदर थोड़े से इंग्रिडेन और डालेंगे यहां पर हमने जो है दो से तीन बड़ी प्याज को यह देखिए इस तरह के से बहुत ज़्यादा बारिक भी नहीं बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं इस तरह के से काट करके हमने डाल दिया है और जब रेष्पी को बनाए ना तो प्याज फोड़ा सा जादा ही डाल यहां पर यह मैं 2-3 हरी मिर्ची बारिक फिर से काट करके डाल दिया है तो निक्री थोड़ी से जादा के जाली दोस्तों क्योंकि हमारे यह बहुत चटफटा खाते हैं इसलिए आप अपने हिसाब से डालिएगा अधरक यहाँ पा थोड़ा सा यह देखे ग्रेट करके डाल सकते हैं या फिर बारिक काट करके हमारे जैसे डाल सकते हैं इसको और सभी चीजों को डालने के बाद इसके अंदर डालेंगे स्वात का अनु कोई भी आपको और इंगेट करने की जगवत नहीं है और इसके अंदर बस थोड़ा सा आप लाश्ट में जो है इसके अंदर हिंग जरूर डालिएगा हिंग से ना जो चनी की डाल है मूं की डाल है यह पेट में बिल्कुल भी गैस बगरा नहीं बनाएगी और यह नास्ता अच्छे से आप इसे डाइजस कर लेंगे तो यहाँ पर यह देखे थोड़ी सी हिंग हमने जो है इसमें डाल दिया है और हिंग डालने के बाद इसको अच्छे से मिला देंगे आप हमारा जो नास्ता है बनने के लिए तैयार है दोस्तों तो चलिए चलते हैं अब गैस की तरब यहां पर आच्छे से मैंने सब मिक्स कर दिया है तो अब यहां पर यह देखे गैस की तरब आ गए है और चढ़ा दिया है कढ़ाई में सरसो का तेल अच्छे से गरम हो गया दोस्तों तो यहां पर यह देखे हम नास्ते को इस तरीके से बैटर को लेंगे और छोटी-छ उसके बाद देखे करके टिक्की को डाल दीजेगा, तो आप देखेंगे ना बहुत अच्छी तरुके से यह पलट जाता है, बिल्कुल भी यह तेल में जाकर पटते नहीं है, ना ही तूटते है, ना ही आपका तेल खराब होगा, बहुत अच्छा सा यह फ्राई हो जायेगा, तो यहाँ पर देखे कुछ सेकंड तक बस इसे फ्राई होने दीजिएगा जब यह अच्छे तरके से नीचे से आप एक जो है देख लीजिएगा नीचे से पलटने लाइग हो जाए बस तुरण इसको पलट दीजिएगा सारे डिक्की को जो देखे हो गया है एक साइट से तो हम इसके पलट देते हैं और धीरे धीरे करके ना इसी तरीके से हम फ्राई करेंगे आपको जब भी इस रेस्पी को बनाना हो तो रात में आप दाल भिंगो दीजिए और सुबह में आप इसको बना सकते हैं अगर आपको साम को बनाना हो तो आप जो इसे सुबह में भिंगो दीजिए और साम को ये दाल आपका तयार हो जाएगा और आप इसे अराम से बना करके तयार कर सकते हैं चाय के साथ यह अच्छे लगते हैं कि आप जो प्याच के पकोड़े बनाते हो विसंग के पकोड़े बनाते हो उसको भी भूल जाएंगे और इस डेस्पी को आप बार बार बनाना चाहेंगे तो दोस्तों यह ना इतना अच् कर जो नाष्टा है वो फ्राई हो चुका है तो हम ने इसे थाली में निकाल लिया है और इसी तरह के से सेम प्रोसेस से हम जो है दूसरे बैज कभी नाष्टा बना लेते हैं और दोस्तों कितना कम समान से देखें कितना ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरा टेश्टी से ये लाना आप और इसलिए मैं बार-बार बोल रही हूं कि आप ट्राई करना ट्राई करना कि कुई हमें जब भी रेष्पी लेकर कर आते हैं ना तो हम आप लोगों साथ में शेयर करते हैं तो आप लोग जरूर इसको बनाईए खाईए आपको इसका स्वात कैसा लगा दूर दूर तक जा रही है तो दोस्तों जरूर रेष्पी को ट्राई करना और रेष्पी अच्छी लगी फ्रेंट एक छोटा सा लाइक भी अपना जरूर दीजिएगा तो यहां पर यह देखिए हमारा जो है सेकंड बैच कर भी नास्ता बन करके तैयार हो गया है तो यह हम नास्ते को प्लेट में निकाल लेते हैं अब गर्मा गरब यह नास्ता खाने के लिए तैयार है आप इसे चाय के साथ खाईए चट्नी के साथ खाईए और आप लोग चट्नी भी जरूर जो है ट्राई कीजेगा चट्नी भी बहुत ज़्यदा स्वादिश्ट बन करके तैयार होती है और इसके साथ बहुत अच्छा पंडिशन है और इसकी आवाज सुना आपने यह कितनी ज़्यदा क्रिस्पी बनी है दोस्तों बहुत टेस्टी बन करके तैयार हुआ है हमारे यहां दोस्तों इसको जो है डाल वाले कवाब कहते हैं और यह नास्ता खाने में बहुत जरस्वाधित है जिसे आप जो है जरूर बनाना ट्राई करना एक बार हमारे कहने से और हमारी फैमली में यह नास्ता सबको बहुत ज़्यदा पशंद है अब इस नास्ते को आप मेहमान के साथ भी शेयर कर सकते हैं आप जो है मॉर्निंग इवनिंग कभी भी बना कर खास सकते हैं जितना खास नास्ता इतना टेश्टी नास्ता वह भी इतना कम समान से दोस्तों और देखिए यह कि इतना ज्यादा क्रिस्पी बना हुआ है तो चली दोस्तों छुटा सा लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर निव आया है तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लिजिएगा ताकि आने वाली हर रेस्पी की नॉटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहा है और रेस्पी को जरूर से जरूर ट्राइ कीजिए और अपन सा लाइक भी कर दीजिएगा मिलते हैं फिर एकना ही रेस्पी में तक तक के लिए थैंक्स पूर वाचिंग दोश्तों